आपका प्रकाश का अपवर्तन क्या है, इसके नियमों को लिखें। तो प्रकाश का अपवर्तन का परिभाषा होगा, जब प्रकाश की किरणें एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो उसकी दिशा बदल जाती है। इस घटना को प्रकाश का अपवर्तन कहा जाता है। तो हम लोग इसको एक चित्र से समझ लेते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ पे कोई सतह है, इसके ऊपर हवा है, ठीक है, तो ये आपका पहला माध्यम हो गया। और नीचे मान लीजिए जल है, तो ये नीचे क्या हो जाएगा आपका दूसरा माध्यम हो जाएगा। जैसा कि इस चित्र में आप लोग देखते हैं, तो जैसे मान लीजिए अगर प्रकाश हवा से आती है तो इस तरीका से आएगा, जब जल में जाएगा तो क्या होगा, इसकी दिशा क्या हो जाएगा, बदल जाएगा। अर्थात यहाँ जो दिशा बदल जाएगा हम लोग इसी को बोलेंगे प्रकाश का अपवर्तन। चलिए हम लोग इसको एक बार फिर से समझते हैं। तो चलिए हम लोग इसको एक चित्र से समझते हैं। इस चित्र में यहाँ पे क्या कोई सतह है, इसके ऊपर हवा है, ये आपका पहला माध्यम हो जाएगा, और इसके नीचे जल है, ये आपका दूसरा माध्यम हो जाएगा। जब प्रकाश हवा में आएगा, सपोज मान लीजिए इस तरीका से आएगा, ठीक है, और जब जल में जाएगा तो मान लीजिए इस तरीका से जाएगा। तो आप इस चित्र में देखते हैं कि प्रकाश जब हवा से आता है तो इस तरीका से आ रहा था, और जब जल में प्रवेश किया तो इसका दिशा क्या हो गया, बदल गया। जबकि जाना चाहिए था इसको ऐसे, लेकिन ऐसे नहीं गया, कैसे गया, थोड़ा सा तिरछा हो गया। अर्थात हम लोग इसी घटना को प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। इसका मतलब हुआ कि जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो उसकी दिशा बदल जाती है। इस घटना को प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। तो चलिए हम लोग इसके नियम को जानते हैं। तो प्रकाश के अपवर्तन के भी दो नियम होते हैं। पहला नियम होता है आपतित किरण, अपवर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर डाला गया अभिलंब तीनों एक ही तल में होता है। इसका मतलब ये हुआ यहाँ पे ये जो ए ओ किरण देख रहे हैं ये आपतित किरण है, और यहाँ जो ओ बी है ये अपवर्तित किरण है, और यहाँ जो एन वाला रेखा देखते हैं एन एन डैश ये अभिलंब है। तीनों एक बिंदु पर है। किस बिंदु पर है? बिंदु ओ पर है, ठीक है, एक ही तल पे। किस तल पे है? बिंदु ओ पर। अर्थात आपतित किरण, अपवर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर डाला गया अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। यही प्रकाश के अपवर्तन का पहला नियम होता है। तो तो प्रकाश के अपवर्तन का दूसरा नियम होता है आपतन कोण की जया और अपवर्तन कोण की जया का मान नियतांक होता है, अर्थात स्थिर होता है, अर्थात म्यू बराबर साइन आई बट्टा साइन are. इसे ही स्नेल का नियम भी कहा जाता है, अर्थात म्यू बराबर साइन आई बट्टा साइन are, इसे ही क्या कहते हैं, स्नेल का नियम। इसे स्नेल ने दिया था। तो आपको दूसरा भी नियम याद रखना है। तो चलिए हम लोग आज का चौथा क्वेश्चन देखते हैं। तो आज का चौथा क्वेश्चन है आपका, प्रकाश पुंज या किरण पुंज क्या है, यह कितने प्रकार का होता है। तो चलिए हम लोग प्रकाश पुंज का परिभाषा देखते हैं। तो प्रकाश पुंज का परिभाषा होगा, किरणों के समूह को प्रकाश पुंज कहा जाता है। बहुत सिंपल सा परिभाषा आपको याद रखना है, किरणों के समूह को प्रकाश पुंज कहा जाता है। मतलब जब प्रकाश की किरण समूह में होगा अर्थात बहुत सारे होंगे तो हम लोग समूह को क्या कहेंगे? प्रकाश पुंज। जैसा कि मान लीजिए कोई लाइट है, कोई टॉर्च है, अगर टॉर्च में से क्या होगा, प्रकाश निकलेगा तो समूह में निकलेगा, ठीक है ना। अर्थात हम लोग इसी किरणों के समूह को क्या कहेंगे? प्रकाश पुंज कहेंगे। यह तीन प्रकार के होते हैं। प्रकाश पुंज कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं। पहला होता है अभिसारी प्रकाश पुंज, आप इसको अभिसारी किरण पुंज भी कह सकते हैं। दूसरा होता है अपसारी प्रकाश पुंज और तीसरा होता है समांतर प्रकाश पुंज। चलिए हम सबका परिभाषा देखते हैं और चित्र भी देखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं अभिसारी प्रकाश पुंज। जानते हैं अभिसारी प्रकाश पुंज क्या होता है? तो अभिसारी प्रकाश पुंज में जैसा कि आप इस चित्र में देखते हैं, प्रकाश की सभी किरणें क्या होता है, एक बिंदु पर आकर मिल रहा है। प्रकाश की सभी किरणें क्या होता है, एक बिंदु पर आकर मिल रहा है। तो हम लोग इसको क्या बोलेंगे? अभिसारी किरण पुंज। अभिसारी का मतलब होता है जब प्रकाश की सभी किरणें एक बिंदु पर आकर मिलती है तो उसे अभिसारी किरण पुंज कहा जाता है। जैसा कि यहाँ परिभाषा लिखा है, जब प्रकाश की सभी किरणें एक बिंदु पर आकर मिलती है तो उसे अभिसारी प्रकाश पुंज कहा जाता है। है आपका अपसारी प्रकाश पुंज। चलिए हम लोग जानते हैं अब अपसारी प्रकाश पुंज क्या होता है। तो इसका परिभाषा होता है जब प्रकाश की सभी किरणें एक बिंदु से निकलकर विभिन्न दिशाओं में फैल जाती है तो उसे अपसारी प्रकाश पुंज कहते हैं। जैसा कि इस चित्र में आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे क्या होता है, प्रकाश की किरणें विभिन्न दिशाओं में फैल रही है, एक बिंदु से निकलती है और विभिन्न दिशा में क्या होती है, फैल जाती है। जब प्रकाश की किरणें एक बिंदु से निकलकर विभिन्न दिशाओं में फैल जाती है तो उसे अपसारी प्रकाश पुंज कहा जाता है। तीसरा आपका समांतर प्रकाश पुंज। इसका परिभाषा होता है जब प्रकाश की सभी किरणें समांतर होती है तो उसे समांतर प्रकाश पुंज कहा जाता है। तो जैसा कि इस तस्वीर में आप देख सकते हैं, प्रकाश की सभी किरणें क्या है, समांतर है, अर्थात ये किरण एक दूसरे को कभी काटेगा नहीं, जितना भी आगे जाएगा सब यूं ऐसे ही सीधे जाता रहेगा, एक दूसरे को कभी काटेगा नहीं। तो चलिए हम लोग आज का पांचवा क्वेश्चन देखते हैं। तो आज का पांचवा क्वेश्चन है आपका, समतल दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब के किन्हीं तीन विशेषताओं का उल्लेख करें। तो इसका आंसर होगा समतल दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब की तीन विशेषताएं निम्नलिखित है। तो समतल दर्पण का जो पहला विशेषता है, पहला खासियत है, वो ये है कि प्रतिबिंब दर्पण के पीछे बनता है। तो आपको याद रखना है प्रतिबिंब दर्पण के कहाँ बनेगा, पीछे बनेगा। अगर मान लीजिए समतल दर्पण है, अगर समतल दर्पण के सामने अर्थात समतल दर्पण के आगे यदि कोई वस्तु है, मान लीजिए समतल दर्पण के आगे क्या कोई वस्तु है, ठीक है, तो इसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, प्रतिबिंब इस दर्पण के यहाँ पे मान लीजिए कहाँ पे बनेगा, पीछे में बनेगा। प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, इस दर्पण के पीछे में बन जाएगा, ठीक है।
और इसका दूसरा खासियत होता है कि प्रतिबिंब काल्पनिक बनता है। काल्पनिक का मतलब होता है सीधा बनता है, उसे पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता है। और इसका जो तीसरा खासियत होता है वो ये है, प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार के बड़ा। इसका मतलब हुआ कि वस्तु जितना बड़ा रहेगा प्रतिबिंब भी क्या रहेगा, उतना ही बड़ा रहेगा। इसका चौथा खासियत होता है कि प्रतिबिंब वस्तु की अपेक्षा सीधा बनता है। तो आपको याद रखना है समतल दर्पण में प्रतिबिंब सीधा बनता है। और इसका पांचवा विशेषता है प्रतिबिंब दर्पण से उतना ही पीछे बनता है जितना वस्तु दर्पण के आगे रहता है। तो आपको याद रखना है कि समतल दर्पण में अगर किसी वस्तु को जितना आगे रखिएगा प्रतिबिंब भी क्या बनेगा, उतना ही पीछे बनेगा। तो चलिए हम लोग आज का छठा क्वेश्चन देखते हैं। आज का छठा क्वेश्चन है आपका, पारदर्शी, अपारदर्शी तथा पारभासी पदार्थ में अंतर स्पष्ट करें। तो इसका आंसर होगा पारदर्शी, अपारदर्शी तथा पारभासी पदार्थ में निम्नलिखित अंतर है। तो पारदर्शी पदार्थ का परिभाषा होगा जिस वस्तु से प्रकाश आर पार निकल जाता है उसे पारदर्शी पदार्थ कहा जाता है। परिभाषा क्या था? जिस वस्तु से प्रकाश आर पार निकल जाता है उसे क्या कहेंगे? पारदर्शी। जैसे हवा, हवा में क्या होगा? प्रकाश आर पार निकल जाएगा तो इसको हम लोग बोलेंगे पारदर्शी। जैसे पानी, पानी में प्रकाश डालिएगा तो आर पार निकल जाएगा, तभी तो पानी में सिक्का रखते नीचे तो दिखाई देता है। जैसा कि कांच, कांच का मतलब शीशा, अर्थात बिना पेंट किया हुआ शीशा, ठीक है, कांच, तो इससे प्रकाश आर पार कर जाएगा तो ये सब क्या हो जाएगा? पारदर्शी हो जाएगा, इत्यादि। और भी बहुत सारा कुछ हो सकता है। दूसरा है आपका अपारदर्शी पदार्थ। अपारदर्शी का मतलब होता है जिससे प्रकाश आर पार नहीं निकल सकता है। इसका परिभाषा यही लिखा है, जिस वस्तु से प्रकाश आर पार नहीं निकल पाता है उसे अपारदर्शी पदार्थ कहा जाता है, जैसे पत्थर, ईंट इत्यादि। अर्थात पत्थर ईंट से प्रकाश आर पार नहीं कर सकता है। तीसरा है आपका पारभासी पदार्थ। तो इसका परिभाषा होगा जिस वस्तु से प्रकाश का कुछ ही अंश बाहर निकल जाता है उसे पारभासी पदार्थ कहा जाता है। इसका मतलब हुआ प्रकाश पूरे आर पार नहीं निकलेगा, प्रकाश तो निकलेगा लेकिन बहुत कम मात्रा में निकलेगा, थोड़ा थोड़ा निकलेगा, तो हम उसको क्या बोलेंगे? पारभासी पदार्थ बोलेंगे। जैसे तेल लगा हुआ कागज, पतली कागज, घिसा हुआ कांच। जैसे होगा तेल लगा हुआ कागज, पतली कागज, घिसा हुआ कांच इत्यादि, ये सब क्या है? पारभासी। इसे इससे प्रकाश का कुछ ही अंश अर्थात थोड़ा सा अंश बाहर निकलता है, तो हम लोग उसको क्या बोलेंगे? पारभासी पदार्थ बोलेंगे। तो आज के लिए इतना ही। यदि मेरा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching. फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।